हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं एकता स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल खाना ऑन डिमांड में। आज मैं आपके साथ मटर की एक सिंपल रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसको आप मटर मखनी भी बोल सकते हैं। दाल मखनी तो आपने बहुत खाई होगी, एक बार आप इसको भी ट्राई करके देखिए, आई एम श्योर आपको बहुत अच्छी लगेगी। एंड ईज़िली आप इसको बना सकते हैं। जो भी इंग्रेडिएंट मैंने इसमें यूज़ किए हैं वो सारी आपके किचन में ऑलरेडी अवेलेबल होंगे, तो आपको कुछ भी एक्स्ट्रा परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं है। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो भी इस चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, जिससे कि मैं जो भी नया वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। आपका एक सब्सक्रिप्शन मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सो प्लीज़ डू सब्सक्राइब। चलते हैं रेसिपी की तरफ। इसके लिए सबसे पहले हम ग्रेवी तैयार करेंगे। ये मैंने ऑयल डाल दिया है, इसमें ये थोड़ा सा क्यूमिन सीड, ये चॉप्ड जिंजर, ग्रीन चिली, ये गार्लिक है, थोड़ा सा सौटे कर लेंगे इसको। इसके बाद में ये अनियन थोड़ा सा भून लेंगे इसको भी। जो लोग अनियन और गार्लिक नहीं खाते हैं वो लोग स्किप कर सकते हैं इसको तरीके से। एंड ये चॉप्ड टमेटोज़ हैं, ये थोड़ा सा सॉल्ट मैंने ऐड कर दिया है। मैंने ये फोर मीडियम साइज़ के टमेटोज़ लिए थे, आप चाहें तो थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद इसको टू मिनट ढककर पका लेंगे। टू मिनट के बाद में देखिए ये जो टमेटोज़ थे वो बॉयल हो चुके हैं तरीके से, देखिए। और इसको अभी ऐसे ही छोड़ देंगे कोल्ड होने के लिए, ठंडा हो जाएगा, फिर इसकी प्यूरी बना लेंगे। अभी ये मैंने सब्जी हम बटर में बनाएंगे तो मैंने ये बटर डाला है, ये क्यूमिन सीड, कुछ सूखे मसाले हैं, ये तेज़ पत्ता, ये वन होल रेड चिली, ये लौंग है और ये इलायची थी। और जो हमने प्यूरी बनाई थी वो है ये, मैंने डाल दी है इसमें इस तरीके से। इसको भूनना है।
चलाते रहेंगे इसको। और ये स्पाइसेस में ये टर्मरिक पाउडर था, रेड चिली पाउडर, ये धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और ये कश्मीरी रेड चिली है। आप चाहें तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। इससे बस कलर थोड़ा अच्छा आ जाएगा। इस तरीके से भूनना है इसको। आप चाहें तो इसमें कर्ड भी ऐड कर सकते हैं ग्रेवी में, बट मैं नहीं कर रही हूँ। आपके ऊपर है, आपको अगर पसंद है तो आप ऐड कर सकते हैं। कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं। और ये मटर है, मैंने डाल दी है, इसको चला लेंगे। ये 300 ग्राम मटर थी। ये सॉल्ट भी मैंने ऐड कर दिया यहाँ पे। इसको अच्छे से चला के और इसको कवर कर देंगे। एंड फाइव मिनट के बाद में ये मैंने इसको हटाया है और इसको दोबारा से चलाएंगे इस तरीके से। मटर है तो बहुत जल्दी पक जाएगी। एंड ये मैंने दोबारा से इसको कवर कर दिया है। एंड फाइव मिनट के बाद में ये अच्छे से पक चुकी है मटर। और जो ग्रेवी है वो भी अच्छे से भुन चुकी है। ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है वो आप अपने अकॉर्डिंग रखिए। अगर आपको थोड़ा पतला रखना है तो आप थोड़ा सा पानी डाल के कर सकते हैं, लेकिन मुझे यही कंसिस्टेंसी रखनी है। एंड ये चॉप्ड कोरिएंडर लीव्स ये डाल के अच्छे से चला लेंगे। ये बन चुकी है बिल्कुल। एंड लीजिए आपकी मटर की रेसिपी बन के तैयार है। बहुत ही जल्दी बनाती है, बहुत इजी। एंड आप इसको चपाती या पराठे किसी के भी साथ इंजॉय कर सकते हैं। I hope आपको रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। सो।